माभारत युद्ध के विद्वाओं का क्या हुआ था? माभारत युद्ध पौरानिक युद्ध में लड़ा गया सबसे बड़ा युद्ध था, जिसमें लाखों की संख्या में योध्धा वीरगति को प्राप्थ हुए थे. इस युद्ध की विबिशिका ने समपूर्ण भारत वर्ष को लगभग योध्धा बहीन कर दिया था. पुरुक्षेत्र में भाग लेने वाले सभी योध्धा पुरुष थे. लेकिन दर्शबू क्या आप जानते हैं कि युद्ध के बाद वीरगति को प्राप्थ हुए सैनिकों की पत्नियों का क्या हुआ? आईए जानते हैं इस वीडियो में कथा के अनुसार माभारत युद्ध के पश्षात पांडू पुत्र युदिष्थर का हस्तिनापूर के नरेश के रूप में राज्यब शेक हुआ. उसके पश्षात पांचों पांडव राज काज के साथ साथ अपने जैश्च पिता, दृत्राष्ट, बड़ी मा गांधारी और माता कुंती की दिन रात सेवा किया करते थे. पांड़ों की सेवा से दृतराष्ट और गांधारी धीरे धीरे अपने पुत्रों के शोक से बाहर आ गए इसी तरहां 15 वर्ष का समय बीद गया तब एक दिन दृतराष्ट ने युदिष्ठर से कहा हे युदिष्ठर अब हम अपना बचा हुआ जीवन वन में बिताना चाहते हैं इसलिए हमें जाने की आग्या दो अपने जयश्ट पिता की बातों को सुनकर युदिष्ठर दुखी हो गए परन्तु विदुर के समझाने पर उन्होंने दृतराष्ट सेद, गांधारी, माता कुन्ती और विदुर को वन जाने की आग्या दे दी उसके अगले दिन दृतराष्ट, गांधारी, कुन्ती, विदुर और संजय, सन्यासी का रूप धारण कर वन को प्रस्थान कर गए लेकिन उस युद्ध में विद्वा हुई स्त्रियां शोक में अक्सरोया करती थी, पर इसका आभास अपने राजा को ना होने देती, कुछ समय पश्चात एक दिन पांधों में सबसे छोटे सहदेव को माता कुन्ती से मिलने की इच्छा हुई, सहदेव ने अपनी इच्छ को शेश चारो पांधों से जाकर कहा, सहदेव की बाते सुनकर शेश तीनो पांधव, भीम, अर्जुन, नकुल और उनकी पत्नियों के मन में भी माता कुन्ती से मिलने की इच्छा जागरित हो उठी, ये देख हस्तिनापूर नरेश युदिष्ठर ने वन जाने के लिए आ उन लोगों में वो विध्वास्त्रियां भी थी, जिनके पती माभारत के युद्ध में भीरगती को प्राप्थ हुए थे, वन पहुचकर पांचों पांधव उस आश्रम में गए, जहां सभी निवास कर रहे थे, बाकी के हस्तिनापूर निवासी उसी आश्रम के आसपास निवास करने लगे, कुछ दिन के पश्चात एक दिन महर्शी वेद व्यास उस आश्रम में पांधवों से मिलने आए, परंतु वहां महर्शी वेद व्यास ने देखा कि पांधव सहित हस्तिनापूर के सभी निवासी भी युद्ध में मारे गए अपने परिजनों के शोक म डूबे हुए हैं, ये देख महर्शी वेद व्यास ने सभी से कहा कि आप लोग युद्ध में वीरगती को प्राप्त हुए अपने परिजनों का शोक मत करिये, विस सभी स्वर्ग या फिर दूसरे लोकों में सुख पूर्वक निवास कर रहे हैं, विस सभी अपने अपने अतिप्रसंद हैं, परन्तु महर्शी वेद व्यास के इन कत्नों से भी उन लोगों का शोक दूर नहीं हुआ, तब महर्शी वेद व्यास ने सभी से कहा कि अगर आप लोगों को मेरे द्वारा कही गई बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है, तो आज रात मैं आप सभी को आपके परिजनों से मिलवाऊंगा, ये सुन पांडवो सहित सभी के चेहरों पर हलकी सी मुस्कान उभराई, जिस आश्रम के आसपास सभी निवास कर रहे थे, वह गंगा नदी के तड़ पर स्थित था, शाम को सुर्यास्त होने से पहले महर्शी वेद व्यास सभी को लेकर गंगा के तड़ पर पहुचे, फिर सुर्यास्त के बाद उन्होंने अपने तपोबल से माभारत युद्ध में मारे गए सभी योध्धाओं का आवहान किया, महर्शी के आवहान से सभी योध्धा एक-एक कर गंगा जल से बाहर निकलने लगे, अपने मृत परिजनों को अ इनके अपने मृत्यू लोग के सभी कष्टों से मुक्ति पाकर अपने अपने लोगों में प्रसन्यता पूर्वक निवास कर रहे हैं, ततपश्चात सभी के मन जो अपने परिजनों के लिए शोक व्याप्त था, वह समाप्त हो गया, कुछ समय बाद युध में मारे गए य एक एक कर गंगा जल में डुपकी लगा कर अद्रिश्य होने लगे। ये देख मैरशी वेद व्यास ने विद्वास्त्रियों से कहा कि जो स्रियां अपने पती के साथ उनके लोग जाना चाहती हैं, वह गंगा के इस पवित्र जल में अपना जीवन त्याग कर जा सकती मैरशी के इतना कहते ही सभी विद्वास्त्रियों ने गंगा के जल में डुपकी लगा कर अपने जीवन को त्याग दिया और सभी अपने अपने पती के लोग चली गई।